मुश्किल नहीं है कुछ दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश तो कर। नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं निमेश सर आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के डिमांड को देखते हुए मैं आज इस वीडियो के माध्यम से क्लास ट्वेल्थ के पॉलिटिकल साइंस यानी राजनीति विज्ञान के टॉप टेन सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस बताने वाला हूं, जो जैक के तरफ से बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये सारे के सारे क्वेश्चन एग्जाम में तो एकदम आना ही आना है और ये एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस में भी आपके जबरदस्त तरीके से हेल्प करेंगे। तो अंत तक इस वीडियो में बने रहिए, क्योंकि फुल एक्सप्लेनेशन के साथ आप लोगों को समझाने वाला हूं, क्योंकि एकदम ये सारे क्वेश्चन जो है एग्जाम में छपने वाले क्वेश्चन है। तो देर किस बात की, जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें और जमकर अपने सारे दोस्तों में शेयर करें। और जो भी बच्चे अभी तक इस चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे, क्योंकि अब पॉलिटिकल साइंस की लगातार वीडियोस अपलोड होने वाली है। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पॉलिटिकल साइंस का देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन क्या पूछा गया है, शीत युद्ध से आप क्या समझते हैं? शीत युद्ध बोले तो कोल्ड वार, कोल्ड वार से आप क्या समझते हैं? ये जो क्वेश्चन है जैक की तरफ से 2010 में पूछा गया है और 2020 में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है और आपके एग्जाम में एकदम छपने वाला क्वेश्चन है। तो चलिए समझते हैं शीत युद्ध से आप क्या समझते हैं। तो याद रखिए दोस्तों, शीत युद्ध उस स्थिति को कहा जाता है जहां देशों के बीच तनाव और संघर्ष जारी रहता है। याद रखिए दोस्तों, देशों के बीच तनाव और संघर्ष जारी रहता है, लेकिन यह तनाव और संघर्ष कभी भी युद्ध का रूप नहीं लेता है। जैसे एग्जाम्पल की तरह हम लोग देखेंगे, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, द्वितीय विश्व युद्ध यानी याद रखिएगा 1945 के बाद, याद रखिएगा, ठीक है, 1945 के बाद यानी द्वितीय विश्व युद्ध के बाद सोवियत संघ और संयुक्त राज्य अमेरिका दो महाशक्ति के रूप में उभरे। याद रखिएगा, दो को सुपर पावर सामने आया द्वितीय विश्व युद्ध के बाद, एक का नाम था सोवियत संघ और दूसरा का नाम था संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है। दोनों अस्त्र शस्त्र और ताकत में किसी से भी कम नहीं थे। दोनों गुटों में तनाव और संघर्ष हमेशा चलती रहती थी, लेकिन दोनों गुटों ने कभी भी आमने सामने युद्ध करने का प्रयास नहीं किया। इसी तनाव व संघर्षपूर्ण स्थिति को शीत युद्ध का नाम दिया गया। याद करके जाइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो याद रखिएगा, ये जो शीत युद्ध है इसका नाम है कोल्ड वार। कोल्ड मतलब ठंडा और युद्ध होता है गर्मा गर्म ना, यानी इसमें किसी भी टाइप का युद्ध नहीं हुआ, बस देखा गया दो देशों के बीच, दो महाशक्तियों के बीच तनाव और संघर्ष, और आगे चल के ये युद्ध का रूप नहीं लिया, ठीक है। चलिए अच्छे से समझाते हैं दोस्तों, ये जो शीत युद्ध है ये 1945 में शुरू हुई थी। कब हुई थी? 1945 में, यानी 1945 में। याद करके जाइएगा, 1945 में ये शीत युद्ध स्टार्ट हुई थी और ये चली थी 1991 तक, ठीक है। 1991 में क्या हो गया, याद रखिएगा, एक सुपर पावर खत्म हो गया, अब बस अमेरिका महाशक्ति के रूप में बचा रहा, ठीक है। यानी आपसे क्वेश्चन पूछे जाएगा एमसीक्यू के पर्पज से, तो शीत युद्ध की शुरुआत कब हुई थी? 1945 में, और शीत युद्ध का अंत कब हुआ था? 1991 में। याद करके जाइएगा, 1945 में ये स्टार्ट हुई थी और 1991 में खत्म हो गई थी। आप लोग के लिए दोस्तों, आप लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिएगा, ये प्रथम विश्व युद्ध कब स्टार्ट हुई थी और इसका खत्म कब हुआ था, ठीक है। यानी प्रथम विश्व युद्ध कब से कब तक चली थी तथा द्वितीय विश्व युद्ध कब से कब तक चली थी, याद करके जाइएगा। और एक चीज याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव के पर्पज से ये जो है शीत युद्ध जो है, यहां पर दो सुपर पावर थे, एक था संयुक्त राज्य अमेरिका और दूसरा था सोवियत संघ। चलिए आप लोग बताइएगा कि कौन कौन सा गठबंधन था। एक जो नाटो था, नाटो का नेतृत्व कौन कर रहा था और दूसरा वार्सा पैक्ट का नेतृत्व कौन कर रहा था, यह भी आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू। पूछा क्या गया है कि सन 2000 में गठित होने वाले तीन राज्यों के नाम लिखे। तीन राज्य बने थे कब? 2000 में। तीनों राज्यों के नाम यहां पर पूछा गया है। ये जग की तरफ से 2010 में भी पूछा गया है और भी बहुत बार पूछा गया और आपके एग्जाम में छपने वाला क्वेश्चन है कि 2000 में जो तीन राज्य बने थे उन तीनों राज्यों के नाम लिखे। तो याद रखिएगा 2000 में बनने वाले तीन राज्य, एक छत्तीसगढ़ छब्बीसवां, सत्ताईसवां उत्तराखंड और अट्ठाईसवां राज्य झारखंड बना था। याद रखिएगा तीनों गढ़, ठीक है, लास्ट में देखिए छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड, ये तीनों बना था सन 2000 में। एकदम याद करके जाना, ठीक है। एक चीज याद रखिएगा ऑब्जेक्टिव के पर्पज से, राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के आधार पर, राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के आधार पर 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए थे। कितने राज्य? 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए थे राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 के तहत, ठीक है। अच्छा, राज्य पुनर्गठन अधिनियम मतलब क्या होता है? वहां बोली जाने वाली भाषा के आधार पर राज्य का गठन किया जाता है, ठीक है, उसे राज्य पुनर्गठन अधिनियम कहते हैं। 1956 में बना था 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा वर्तमान में भारत में कितने राज्य है और कितने केंद्र शासित प्रदेश है, ठीक है। और एक चीज याद रखिएगा, जब भाषा का जिक्र आया तो याद रखिएगा भाषा के आधार पर सबसे पहले उन्नीस सौ तिरपन में, कब? भाषा के आधार पर सबसे पहले उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश का गठन किया गया था। याद रखिएगा किसका गठन किया गया था सबसे पहले उन्नीस सौ तिरपन में? आंध्र प्रदेश का। कौन से भाषा के आधार पर? तो याद रखिएगा तेलुगु भाषा के आधार पर। ये क्वेश्चन एमसीक्यू में एकदम छपने वाला है, ठीक है, कि कौन से भाषा के आधार पर सन उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश का गठन किया गया था? तेलुगु भाषा के आधार पर। उसके बाद सभी राज्य डिमांड करने लग गए, ठीक है, अपने अपने राज्य का। उसके बाद उन्नीस सौ छप्पन में राज्य पुनर्गठन अधिनियम जो है वो लागू होता है। उसके बाद चौदह राज्य और छह केंद्र शासित प्रदेश बनाए जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर थ्री। देख सकते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गुट निरपेक्षता का अर्थ बताइए, ठीक है। तो ये जो गुट निरपेक्षता है इसका मतलब क्या होता है ये भी बहुत अच्छे से समझाने वाला हूं। ये जैक की तरफ से 2013 में पूछा गया, ठीक है। गुट निरपेक्षता यानी गुट, किसी भी गुट में शामिल नहीं होना, याद रखिएगा। अगर सिंपल में लिखना है तो गुट निरपेक्षता का शाब्दिक अर्थ होता है किसी भी गुट में शामिल नहीं होना। तो आंसर इसका परफेक्ट देख सकते हैं कि अंतरराष्ट्रीय व्यवहार में, क्या अंतर्राष्ट्रीय व्यवहार में अपनी स्वतंत्र नीति का पालन एवं किसी भी प्रकार के सैन्य गुट या अन्य गुट में शामिल नहीं होकर अपने विकास तथा विश्व शांति को सुनिश्चित करने के लिए जो नीति बनाई गई थी उस नीति का नाम था गुट निरपेक्षता। याद रखिएगा, गुट निरपेक्षता का अगर हम बात करें, इस आंदोलन का नाम था एनएएम। याद करके जाइएगा एनएएम, ठीक है। इसको हम लोग गुट निरपेक्षता आंदोलन के नाम से जानते हैं, यानी गुट निरपेक्ष आंदोलन के नाम से जानते हैं। इसकी स्थापना जो हुई थी याद रखिएगा 1 सितंबर 1961 में। कब हुई थी? 1 सितंबर 1961 में। इस आंदोलन के दोस्तों याद रखिए कुछ संस्थापक देश और उनके नाम, हम लोग के भारत भी इसमें शामिल है एनएएम में, क्योंकि देखिए द्वितीय विश्व युद्ध 1945 के बाद पूरी दुनिया दो गुटों में बट गई थी, एक संयुक्त राज्य अमेरिका और दूसरा सोवियत संघ। दोनों में कंपटीशन पूरा हाई लेवल का था, दोनों में संघर्ष जारी था, दोनों में तनाव जारी था। और ये तीसरा जो गुट आया था उसका नाम था एनएएम। ये ना सोवियत संघ के साथ जाना चाहते थे और ना ही संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ जाने थे। ये ये एनएएम में जितना भी देश था ना, ये सिर्फ अपना प्रगति चाहते थे और विश्व में शांति चाहते थे और कुछ नहीं, ठीक है। इसके कुछ संस्थापकों के नाम याद रखिएगा, जोसेफ ब्रॉज टीटो जो युगोस्लाविया के शासक थे, दूसरा पंडित जवाहरलाल नेहरू जो भारत के पहले प्रधानमंत्री थे, तीसरा गमाल अब्दुल नासिर जो मिस्र के शासक थे, और चौथा याद रखिएगा सुकर्णो जो इंडोनेशिया के पहले राष्ट्रपति थे, और पांचवा वाने एनक्रुमा यानी जो घाना के पहले प्रधानमंत्री थे। ये पांच संस्थापक देश और पांच संस्थापकों के नाम आपको बता दिया गया। एक चीज नोट कर लीजिएगा कि पहला जो गुटनिरपेक्ष शिखर सम्मेलन हुआ था वो 1961 में ही हुआ था। और कहां हुआ था दोस्तों? युगोस्लाविया के राजधानी यानी बेलग्रेड में हुआ था। कहां हुआ था दोस्तों? ये क्वेश्चन एमसीक्यू में एकदम पूछा जाता है कि पहला गुटनिरपेक्ष शिखर सम्मेलन कब और कहां हुआ था। तो कब हुआ था? 1961 में हुआ था। कहां हुआ था दोस्तों? तो बेलग्रेड में हुआ था। और जब हुआ था तो इसमें टोटल देश कितने शामिल थे? तो याद रखिएगा प्रथम गुटनिरपेक्ष सम्मेलन में टोटल देश कितने शामिल थे? 25 देश शामिल थे। और गुटनिरपेक्ष जो आंदोलन होता है दोस्तों, जो देश जहां पर होता है वही देश उसकी अध्यक्षता करता है। और इसका जो सचिवालय है, कार्यालय है, वो कहां है दोस्तों? काठमांडू में है। और काठमांडू कहां है आप सही पता है, नेपाल में है। तो एन से नाम और एन से नेपाल याद रखिएगा, ठीक है। एन से ये नाम और एन से नेपाल, यानी इसका जो सचिवालय है वो काठमांडू में है। चलिए इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस को भी जिक्र कर लेते हैं, क्योंकि ये जो सीरीज है दोस्तों ये एमसीक्यू प्लस सब्जेक्टिव, जैसे मैंने वादा किया था, दोनों में काम आएंगे। तो इससे रिलेटेड कुछ हम लोग एमसीक्यू को देखते हैं। पहला क्वेश्चन अगर आपसे सिंपल में एमसीक्यू में पूछा जाए कि गुटनिरपेक्षता का अर्थ क्या होता है, तो आप लोग टिक करके आइएगा, विश्व के किसी भी गुट में शामिल नहीं होना। क्या? विश्व के किसी भी गुट में शामिल नहीं होना। दूसरा क्वेश्चन अगर आपसे पूछे कि पहला गुटनिरपेक्ष सम्मेलन कब हुआ था, तो आप लोग टिक करके आइएगा 1961 में, ठीक है। कहां हुआ था? तो याद रखिएगा बेलग्रेड में हुआ था। कहां हुआ था दोस्तों? बेलग्रेड में हुआ था। फिर अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि पहले गुटनिरपेक्ष सम्मेलन में कितने सदस्य देश शामिल हुए थे, तो टिक करके आइएगा 25 देश शामिल थे, ठीक है।
अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि प्रथम गुट निरपेक्ष सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे, तो जोसेफ ब्रॉज टीटो, याद रखिएगा जोसेफ ब्रॉज टीटो, जो क्या थे दोस्तों, युगोस्लाविया के शासक थे, याद रखिएगा, क्योंकि यहीं पर ना इसका सम्मेलन हुआ था पहला, युगोस्लाविया के राजधानी बेलग्रेड में हुआ था, इसलिए यही इसकी अध्यक्षता कर रहे थे जोसेफ ब्रॉज टीटो, प्रथम गुटनिरपेक्ष आंदोलन के अध्यक्ष थे। ठीक है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि गुटनिरपेक्षता की नींव रखने में किस भारतीय नेता का प्रमुख योगदान था, तो आप सही पता है पंडित जवाहरलाल नेहरू का। ठीक है, ये था दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर फोर। देख सकते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर में क्या पूछा गया है कि भारत के पहले राष्ट्रपति और वर्तमान राष्ट्रपति के नाम लिखे। ये क्वेश्चंस, ऐसे क्वेश्चंस दो नंबर के लिए आपसे पूछे जा सकते हैं कि पहले राष्ट्रपति और वर्तमान राष्ट्रपति के नाम लिखे। तो याद रखिएगा दोस्तों ये जो क्वेश्चन है जैक की तरफ से 2016 में पूछा गया, 2018 में भी पूछा गया। तो आप सही पता है भारत के प्रथम राष्ट्रपति जी का नाम था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और अभी वर्तमान में कौन है दोस्तों, आप सही पता है राष्ट्रपति जो है अभी वर्तमान में श्रीमती द्रौपदी मुर्मू, जो कुछ दिन पहले क्या थे दोस्तों, आप सही पता है झारखंड के राज्यपाल भी थे, झारखंड के गवर्नर भी थे, जो अभी भारत के राष्ट्रपति है। याद रखिएगा अभी वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी है। ठीक है, आगे बढ़ते हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर फाइव। इससे पहले जो क्वेश्चन बताने वाले हैं, इससे पहले आप लोग एक क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा कि भारत में प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे, और अभी वर्तमान में भारत के प्रधानमंत्री के नाम आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आज टीवी में सब जगह दिखाया गया। ठीक है, चलिए ये जो क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, योजना आयोग को किस वर्ष उन्मूलन कर दिया गया, यानी निरस्त कर दिया गया, यानी हटा दिया गया, और उसके जगह पर उसके स्थान पर किस आयोग का गठन किया गया। यह भी जैक का फेवरेट क्वेश्चन है और यह क्वेश्चन 2016 में पूछा गया, 2018 में क्वेश्चन तो पूछा गया है कि योजना आयोग का किस वर्ष उन्मूलन कर दिया, यानी निरस्त कर दिया, यानी हटा दिया गया, और उसके स्थान पर एक नए आयोग की स्थापना की गई, तो कब की गई, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा गया। चलिए डिटेल में समझते हैं। वर्ष 2014, आप सही पता है, इस टाइम में योजना आयोग का उन्मूलन कर दिया गया था। कब कर दिया गया था, तो इसका आंसर दे दीजिएगा 2014 में, ठीक है, 2014 में। और इसके स्थान पर नीति आयोग का गठन किया गया। किस आयोग की गठन की गई दोस्तों, नीति आयोग का गठन किया गया। चलिए नोट में आप इसको लिख लीजिएगा। नोट में क्या लिखना है, अगर आपसे एमसीक्यू में पूछा जाए कि नीति आयोग का गठन कब किया गया था, एकदम लिख दीजिएगा 1 जनवरी 2015 में, ठीक है। और योजना आयोग को निरस्त कब किया गया था, 2014 में, और इसके जगह पर नीति आयोग की स्थापना की गई 1 जनवरी 2015 में। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि योजना आयोग के अध्यक्ष कौन होते थे या फिर नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं, इसका दोनों का आंसर होगा दोस्तों देश का प्रधानमंत्री, ठीक है। तो यानी नीति आयोग के अध्यक्ष अभी कौन है, अभी जो प्रधानमंत्री है श्री नरेंद्र मोदी जी अभी जो है वो नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। और इसके जो पहले उपाध्यक्ष थे, पहले उपाध्यक्ष कौन थे दोस्तों, अरविंद पनगड़िया जो है वो पहले उपाध्यक्ष थे, लेकिन अभी चेंज होकर कौन हो गया है? श्री सुमन बेरी। इसको याद कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या पूछा गया है कि नाइन बटा इलेवन से आप क्या समझते हैं, यानी नौ बटा ग्यारह से आप क्या समझते हैं। यह भी जैक का फेवरेट क्वेश्चन है, दो हज़ार नौ में पूछा गया, दो हज़ार उन्नीस में यह क्वेश्चन पूछा गया। तो याद रखिएगा नौ बटा इलेवन जो नाइन बाई इलेवन का आतंकवादी हमला अमेरिका में न्यूयॉर्क स्थित वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हुआ था। कहां हुआ था दोस्तों? अमेरिका में न्यूयॉर्क बोल के जो जगह है वहां वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हुआ था, ठीक है। इस हमले में लगभग तीन हजार लोग मारे गए थे। कितने लोग मारे गए थे दोस्तों? तीन हजार लोग मारे गए थे। अमेरिका में महीना पहले लिखा जाता है और तिथि बाद में लिखा जाता है। याद रखिएगा, महीना पहले लिखा जाता है और तिथि को बाद में लिखा जाता है, इसलिए ग्यारह सितंबर दो हज़ार एक को नौ बटा ग्यारह कहा जाता है, ठीक है। याद रखिएगा, महीना को जो है वो पहले लिखा जाता है। नाइन क्यों दोस्तों? क्यों नौवां महीना का नाम है सितंबर, ठीक है, और उसके बाद ग्यारह जो है वो डेट है, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं, पहले डेट लिखते हैं, लिखते हैं ना, उसके बाद महीना लिखते हैं, उसके बाद साल लिखते हैं, हाँ या ना? तो याद रखिएगा। लेकिन अमेरिका में उल्टा है, पहले अमेरिका लोग क्या लिखते हैं, महीना को पहले में लिखते हैं और बाद में तिथि यानी डेट को लिखते हैं, इसलिए इसको नाइन बटा इलेवन के नाम से जाना जाता है। ये दोस्तों देख सकते हैं मेरा प्रोफाइल पिक अनिमेश सर, ठीक है। आप Instagram आईडी में मुझे अनिमेश सर सर्च कीजिएगा, इसी प्रोफाइल के साथ हम मिल जाएंगे। कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन आप भेज दीजिएगा, वहां पूछ सकते हैं, यहां जाकर आप फॉलो कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन बहुत ही फेवरेट क्वेश्चन है जैक का कि वीटो पावर से आप क्या समझते हैं, वीटो शक्ति से आप क्या समझते हैं। जैक की तरफ से दो हज़ार तेरह में पूछा गया और भी बहुत बार पूछा गया है। याद रखिएगा, सुरक्षा परिषद, सुरक्षा परिषद में पांच अस्थायी सदस्य है। कितने अस्थायी सदस्य हैं दोस्तों? पांच। और अस्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों की संख्या कितनी है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा, सुरक्षा परिषद में पांच अस्थायी सदस्य है जिन्हें वीटो शक्ति प्राप्त है। ये वीटो पावर इन्हीं पांच अस्थायी सदस्यों को प्राप्त है। प्रत्येक फैसले के लिए इन पांचों अस्थायी सदस्यों का सहमत होना आवश्यक है, अति आवश्यक है। अगर कोई भी अस्थायी सदस्य उस पर अपना मत देना अस्वीकार कर देता है तब इसे वीटो यानी निषेधाधिकार के नाम से जाना जाता है। चलिए एक चीज मैं बता देता हूं, ठीक है। अगर मान लीजिए कोई प्रस्ताव होगा, ठीक है, कि मान लीजिए ये जो वीटो है, सुरक्षा परिषद का जो झंडा है वो इस कलर का होना चाहिए, तो सब पांचों अगर वोट दे दिया ना तभी कलर चेंज होगा, अगर एक भी ना कर दिया तो चेंज नहीं होगा। यही है वीटो का पावर, ठीक है।
यानी पांचों का सहमति होना बहुत जरूरी है। एक भी ना कर दिया, एक भी ना कर दिया तो वो प्लान कैंसिल हो जाएगा। इसे ही निषेधाधिकार यानी वीटो पावर कहते हैं। सबसे पहले जो है दोस्तों, सबसे ज्यादा अगर वीटो पावर का इस्तेमाल कोई किया है तो वो रसिया किया है, यानी रूस किया है, याद रखिएगा, ठीक है, नोट कर लेना है। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि वीटो शक्ति यानी पांच जो अस्थायी सदस्य है उनके नाम बताइए, या जो सुरक्षा परिषद के पांच अस्थायी सदस्य क्या क्या है नाम बताइए। तो पहला अमेरिका, दूसरा यूनाइटेड किंगडम जिसे ब्रिटेन कहा जाता है, तीसरा फ्रांस, चौथा रूस और पांचवा चीन। इन पांचों का नाम याद कर लीजिएगा। यही है दोस्तों सुरक्षा परिषद के पांच अस्थायी सदस्य जिन्हें वीटो पावर प्राप्त है। और सबसे ज्यादा वीटो का इस्तेमाल अगर कोई किया तो रूस किया है, ठीक है, याद करके जाना है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर एट बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर बार जैक की तरफ से ये क्वेश्चन पूछा जाता है, चाहे दो मार्क्स का हो, एक मार्क्स का हो, तीन मार्क्स का हो, पांच मार्क्स का हो, आसियान से क्वेश्चन आते ही आते हैं, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है आसियान के संस्थापक देशों के नाम लिखें, तो ये जो क्वेश्चन है जैक की तरफ से दो हजार चौदह, सोलह, सत्रह, उन्नीस इतना बार पूछा गया, ठीक है। तो चलिए हम लोग आसियान को समझते हैं अच्छे से और उसके संस्थापक देशों का नाम भी मैंने बताना है, ठीक है। तो याद रखिए उत्तर दक्षिण पूर्व एशिया के, कहां के दोस्तों, दक्षिण पूर्व एशिया के पांच देशों ने सन 1967 में, कब, 1967 में बैंकॉक, कहां, बैंकॉक घोषणा पत्र पर हस्ताक्षर करके आसियान की स्थापना की। अगर आपसे सिंपल में क्वेश्चन पूछ दे आसियान का फुल फॉर्म लिखे तो association of South East Asian Nations, ठीक है, इसका फुल फॉर्म हो गया। आसियान के पांच संस्थापक देश, एक है इंडोनेशिया, दूसरा मलेशिया, तीसरा हो गया आपका फिलीपींस, चौथा हो गया सिंगापुर और पांचवा हो गया थाईलैंड, ठीक है। अगर आपसे क्वेश्चन यहां पर जैसे पूछा गया संस्थापक देशों के नाम लिखे तो ये लिख दीजिएगा। ये जो मैं यहां से यहां बताया वो आसियान एक्चुअली में है क्या, आसियान का फुल फॉर्म क्या है, कब ये आसियान बना और कहां के पांच देश मिलकर ये आसियान को बनाया, ठीक है। तो ये है पांच देशों का नाम याद कर लेना है। इसकी प्रारंभिक सदस्य संख्या यानी पांच अस्थायी सदस्य थे और अभी इसमें बढ़कर कितना हो गया, दस हो गया। एमसीक्यू के लिए यहां से क्वेश्चंस क्या पूछे जा सकते हैं कि आसियान की स्थापना कब हुई थी, तो 1967 में हुई थी, याद करके जाइएगा। दूसरा, आसियान के जो संस्थापक देश थे कितने थे, पांच थे। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए इनमें से कौन सा आसियान का देश नहीं है, तो आप लोग टिक करके आइएगा भारत, जो जो नहीं है, यानी आपको पांचों देश का नाम याद करके जाना है। क्वेश्चन फंसा देगा आपको कि इनमें से कौन सा आसियान का सदस्य नहीं है, ऑप्शन दे देगा इंडोनेशिया, मलेशिया, फिलीपींस या फिर भारत। आपको टिक करके आना है भारत, यानी छांट लेना है, ठीक है। यानी इन पांचों देशों का नाम आपको याद करके जाना है। और एक सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछेगा कि वर्तमान में आसियान में कुल सदस्यों की संख्या कितनी है, दस है, ये याद करके जाना है। अच्छे से समझा दिए। चलिए आगे बढ़ेंगे लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर नाइन, मंडल आयोग के किन्हीं दो सिफारिश सिफारिशों का वर्णन करें। यह भी जैक का फेवरेट क्वेश्चन है। ये जैक की तरफ से 2009 में पूछा गया, 2017 में पूछा गया, ठीक है, कि मंडल आयोग के किन्हीं दो सिफारिशों का वर्णन करें। एमसीक्यू में पूछा जाएगा कि मंडल आयोग के अध्यक्ष कौन थे, तो बीपी मंडल साहब। कौन थे दोस्तों? बीपी मंडल, यानी श्री बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल जी, ठीक है। याद रखिएगा, मंडल आयोग की दो प्रमुख सिफारिशें निम्नलिखित है। पहला, अन्य पिछड़ी वर्ग यानी ओबीसी, अदर बैकवर्ड कास्ट को सरकारी सेवा में कितना परसेंट आरक्षण दिया जाए? 27%। याद रखिएगा 27% किनको दिया जाए? ओबीसी को। किसको? ओबीसी को, यानी अन्य पिछड़ी जातियों को सरकारी सेवाओं में 27% आरक्षण देने का सिफारिश था मंडल आयोग का, पहला। दूसरा याद रखिएगा कि केंद्रीय तथा राज्य सरकारों द्वारा शासित वैज्ञानिक तकनीकी तथा व्यावसायिक संस्थाओं में अन्य पिछड़ी जातियों के लिए 27% आरक्षण निश्चित किया जाए। ये था दो डिमांड, याद रखिएगा। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि मंडल आयोग के द्वारा ओबीसी को कितना परसेंट आरक्षण देने का बात किया गया था, 27%, याद कर लीजिएगा एमसीक्यू की तरह से। और दूसरा एमसीक्यू सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट यहां से बन सकता है कि इसके अध्यक्ष कौन थे, यानी तो आप लोग टिक करके आइएगा बीपी मंडल साहब, यानी श्री बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। आज का लास्ट और अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10 क्या पूछा गया है? एक ध्रुवीयता से आप क्या समझते हैं? ये जो क्वेश्चन है जैक का फेवरेट क्वेश्चन है, आपसे क्वेश्चन हमेशा पूछा जाएगा। एक ध्रुवीयता से आप क्या समझते हैं, या बहुध्रुवीयता से आप क्या समझते हैं, या द्विध्रुवीयता से आप क्या समझते हैं। तीनों को अच्छे से हम लोग समझेंगे, क्योंकि यहां जो है दोस्तों खाली डायरेक्ट आंसर नहीं बताया जाता इस चैनल के माध्यम से, एक एक कंसेप्ट को एकदम आसानी से क्लियर करके बताया जाता है, चाहे क्योंकि आप लोग ना एमसीक्यू में फंसेंगे ना सब्जेक्टिव में, एकदम फोड़ कर आइएगा एग्जाम में, ठीक है, क्योंकि टॉप यहां पर क्वालिटी वीडियोस अपलोड किया जाता है। तो अगर ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने सारे दोस्तों में जमकर शेयर कीजिएगा, ठीक है। चलिए इसको हम लोग समझते हैं कि एक ध्रुवीयता से आप क्या समझते हैं। तो एक ध्रुवीयता क्या है, इससे आपको साफ पता चलता है एक से बना है एक ध्रुवीयता। द्वि मतलब होता है दो, और बहु मतलब बहुत सारा। तो यहां पर क्वेश्चन में सिंपल में पूछा गया है कि एक ध्रुवीयता से आप क्या समझते हैं। तो याद रखिएगा जब अंतरराष्ट्रीय व्यवस्था में यानी इंटरनेशनल में, ठीक है, ताकत का केंद्र एक ही हो, पूरा वर्ल्ड में पूरा दुनिया में एक ही ताकत हो, तो उसे एक ध्रुवीयता कहा जाता है। ऐसी स्थिति कब देखने को मिली थी दोस्तों? सन 1991 में। कब? 1991 में सोवियत संघ का विघटन के बाद विश्व में अमेरिका एकमात्र महाशक्ति बन गया था और एक ध्रुवीय विश्व की स्थिति उत्पन्न हो गई थी। अच्छा, यानी आप सही पता है कि 1991 में इससे पहले क्या था? द्विध्रुवीयता, यानी द्वितीय विश्व युद्ध 1945 के बाद पूरी दुनिया में दो सुपर पावर सामने आई थी उभर कर, एक था सोवियत संघ और दूसरा था संयुक्त राज्य अमेरिका। तब द्विध्रुवीयता स्थिति, दोनों अस्त्र शस्त्र ताकत में किसी से कम नहीं थे। लेकिन 1991 में ऐसा क्या हो गया भाई कि एक ध्रुवीय देश बन गया, एक ध्रुवीय विश्व बन गया, यानी 1991 में सोवियत संघ का पतन हो गया, शीत युद्ध का अंत हो गया और विश्व में अमेरिका एकमात्र महाशक्ति बन गया, यानी एक ध्रुवीयता की स्थिति पैदा हो गई। तो याद रखिएगा क्वेश्चन नंबर 10 का यह परफेक्ट आंसर था। ये था दोस्तों आज का top 10 MCQ plus Subjective questions जो आपके एक नंबर और दो नंबर और तीन नंबर में भरपूर सहायता करेंगे। ठीक है, कैसा लगा ये वीडियो आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा और भी तैयारी करना चाहते हैं Political Science के और कौन कौन वीडियोस चाहते हैं Political Science के, कमेंट में जरूर बताइएगा। जमकर तैयारी करवाया जाएगा, टेंशन नहीं लेना है। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।